Hello students, Prince sir के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। MPPSC 2019 COURT CASE को लेकर आज अखबारों में पुनः खबरें छापी गई हैं और आप सभी अभ्यर्थियों ने उनको सुबह से ही भेजना शुरू किया और इस संबंध में अपडेट जाननी चाहिए, इसलिए यह वीडियो हम लेकर आए हैं। अंत तक जरूर सुनिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करिए। डिस्क्रिप्शन में जाकर सोशल मीडिया के हमारे प्लेटफॉर्म्स इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगा बहुत सारा current affairs, latest updates, papers और हमारे वीडियो लेक्चर्स। साथ ही अगर आप मुख्य परीक्षा 2019, 2021 एवं प्रारंभिक परीक्षा 2022 की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर हमसे व्हाट्सएप करके बात करिए। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए देखते हैं आखिर कि अखबारों में आया क्या है। अब देखिए इसका टाइटल देखते हैं। इसमें लिखा है, हाई कोर्ट ने आयोग से मांगा जवाब, पीएससी परीक्षा 2019 की पूरी चयन प्रक्रिया क्यों निरस्त की। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अगर मान लीजिए एमपीपीएससी एडिशनल मेंस करवाती और जो बच्चे चाह रहे थे कि सभी की मुख्य परीक्षा हो तो वो भी याचिका लगाते और उसके बाद भी जब याचिका लगाई जाती तो माननीय न्यायालय के द्वारा एमपीपीएससी से ये जवाब मांगा जाता कि आखिर आपने एडिशनल मेंस क्यों करवाया, हाँ या ना। तो देखिए जब भी कोई आप याचिका लगाते हैं तो उसके संबंध में माननीय न्यायालय संबंधित पक्ष से जो है उसका जवाब, उत्तर जो है मांगता है। जहाँ तक एमपीपीएससी का सवाल है तो देखिए आपको बता दें कि एमपीपीएससी ने जो पुरानी परीक्षा है वो रद्द कर दी। उनके पास ऑप्शंस थे कि वो एडिशनल मेंस करवाएं, लेकिन उन्होंने नहीं करवाया, सभी का मेंस करवाने के लिए नोटिस दिया। तो इससे पहले उन्होंने सारे पहलुओं पर, सारे बिंदुओं पर विचार किया होगा और कई बार जब न्यूज़पेपर्स या मीडिया के लोग वहाँ पर गए, उनके इंटरव्यू जब भी लिए गए तो यही उन्होंने कहा कि जो भी कानूनी दावपेच हैं, पहलू हैं, उनको सोच समझकर हम आगे का निर्णय लेंगे और उसके बाद ही उन्होंने ये निर्णय लिया होगा। तो ये एक प्रक्रिया है, जब भी कोई रिट पिटीशन या जब भी कोई मामला माननीय न्यायालय में जाता है तो संबंधित पक्ष को जवाब देना होता है। अब एमपीपीएससी अपना जवाब प्रस्तुत करेगी कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, क्या तथ्य थे, क्या कंडीशंस थी, क्या चीज़ें थी जिसकी वजह से उन्हें ऐसा करना पड़ा। तो ये न्याय प्रक्रिया का एक हिस्सा है। और ये जो चीज़ें हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि अभी जो सुनवाई है इसमें ये हमारी आ, कहना चाहिए एकल पीठ के समक्ष जो है ये मामला है। तो देखिए मैं आप सभी से यही कहूँगा कि कोई भी अभ्यर्थी हो, जिसको भी ऐसा लगता है कि हमारे साथ अन्याय हुआ है, उसको पूरा हक है, अधिकार है माननीय न्यायालय की शरण में जाने का। लेकिन यहाँ पर मैं यह भी कहना चाहूँगा कि देखिए, एमपीपीएससी ने अपनी तरफ से कह दिया है कि हम जनवरी में मुख्य परीक्षा लेंगे 2019 की, और 21 के संबंध में भी कह दिया है कि हम फरवरी में लेंगे, और नया फार्मूला भी सतासी और तेरह प्रतिशत वाला ओबीसी आरक्षण के कारण वो लेकर आए हैं। चूँकि माननीय न्यायालय की ओबीसी को अभी 27% आरक्षण देने पर रोक लगी हुई है, तो एमपीपीएससी भी एक संवैधानिक निकाय है और कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि जो भी काम वो करती है वो सरकार से पूछ के ही करती है। सामान्य प्रशासन विभाग सीधे सरकार के नियंत्रण में है, बिना सरकार की सलाह से एमपीपीएससी एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाती है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि सरकारी वकीलों से, जानकारों से, सभी से बात करने के बाद, हर पहलू को सोचने समझने के बाद ही ये निर्णय लिया गया होगा। लेकिन फिर भी जिनको ऐसा लगा कि ये निर्णय गलत है, उन्होंने माननीय न्यायालय की शरण ली। उसके लिए सभी स्वतंत्र हैं, उनका अधिकार है। लेकिन मैं यहाँ यही कहना चाहूँगा, यही दोहराना चाहूँगा कि देखिए, ये चलता रहेगा, लेकिन अपनी जो तैयारी है उसमें कोई कमी कसर नहीं छोड़िएगा। मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि आप मेरे नोट्स लें, कक्षाएं करें, टेस्ट सीरीज लें। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि जो मेरी किस्मत का है वो कोई मुझसे छीन नहीं सकता, वो मेरे पास आएगा। लेकिन मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि अगले साल चुनाव है और सारी भर्तियाँ अभी आने वाली हैं। और भर्तियों में देखिए, अभी जो जितने भी COURT CASE चल रहे हैं ये मेरिट को लेके चल रहे हैं कि हमारा क्यों नहीं हुआ, हमारा ये होना था। मतलब जो पढ़ने वाले हैं, जो अच्छा पढ़ते हैं, टैलेंटेड है, उनके बीच कंपटीशन चल रहा है कि हमारे साथ गलत हो गया, हमारे साथ गलत हो गया। लेकिन वो बच्चा जिसके आप सोचिए कि जिसके पैंसठ, अड़सठ, सड़सठ, सत्तर नंबर थे, वो तो कहीं से कहीं भी पिक्चर में नहीं है। तो मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि देखिए, आपको पढ़ना तो पड़ेगा, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, क्योंकि आप इतने सालों से एमपीपीएससी जैसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपने इतना वक्त दिया है, इतना समय दिया है, इतना पैसा खर्च किया है, सब कुछ किया है, तो आप हाथ पे हाथ धरे बैठे सिर्फ ये मत देखिए कि कोर्ट की तारीखें कब लग रही हैं, आगे क्या होगा, क्योंकि वो जो होना है वो होगा। लेकिन हम एक अभ्यर्थी हैं, विद्यार्थी हैं, हमारी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, क्योंकि ना केवल ये एमपीपीएससी के एग्ज़ाम्स बल्कि हर विभाग में, मैं आपको बार-बार वही कह रहा हूँ कि अभी नवंबर माह में एमपीपीएससी का कैलेंडर तैयार हो जाएगा, दिसंबर के दूसरे या तीसरे सप्ताह में टाइम टेबल आ जाएगा और उसमें आप देखिएगा कि पूरे साल भर्तियाँ होनी हैं। अब पूरे साल भर्तियाँ होनी हैं तो ये ऐसा नहीं कि सिर्फ एमपीपीएससी कि यही आपकी भर्तियां होनी है, स्टेट सर्विस एग्ज़ाम हो गया या फॉरेस्ट एग्ज़ाम हो गया, बाकी के एग्ज़ाम्स भी सभी होने हैं जिनमें मेंस नहीं होता है, कुछ कुछ में इंटरव्यू भी नहीं होता है। तो पढ़ना तो पड़ेगा, तब आप मेरिट में आएंगे। और मेरिट में आएंगे, भले ही आज ओबीसी आरक्षण को लेकर मामला फंसा हुआ है, देर सवेर कभी तो वो मामला शॉर्ट आउट होगा, कभी तो चीज़ें पटरी पर आएंगी। तो उस समय तो आपको ये देखना पड़ेगा ना कि जो आपके मन मुताबिक या 2018 तक जैसा चल रहा था, मान लीजिए कि जब चीज़ें पटरी पर आएंगी तो मेरिट में तो आना पड़ेगा ना। अदरवाइज़ आप सोचेंगे साठ बासठ पैंसठ नंबर ला के और फिर सोचेंगे कि मेरा उस रिजल्ट में नाम आ जाएगा, तो नहीं होगा। क्लियर कट बात ये है कि आप अगर प्रारंभिक परीक्षा किसी भी एग्ज़ाम की बात करें, वन डे एग्ज़ाम हो चाहे आपका दूसरा कोई एग्ज़ाम हो, 80% से नीचे आप एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते, इतना ज़्यादा कंपटीशन हो गया है। 80% मार्क्स तो आपको चाहिए आउट ऑफ 100%, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो। और टारगेट रखिए 90-85 का कि इतना मुझे स्कोर करना है तब 80% नंबर आएंगे। और इतने का अगर आप टारगेट नहीं बना रहे, वही 70 72 75 लेके चल रहे हैं, तो देखिए फिर वही दिक्कत होगी कि हमको दोषारोपण करना पड़ जाएगा इनके ऊपर उनके ऊपर। तो मैं यही समझाना चाहूँगा कि तैयारी नहीं रुकना चाहिए, तैयारी करते रहिए। तैयारी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके सपने, आपके परिवार के सपने, 4 साल से जो आपने आ, कहना चाहिए देखा है, भोगा है, उसको कहीं ना कहीं अब आ, आप कह सकते हैं कि उसकी भरपाई करने का समय है। इसलिए लापरवाही बिल्कुल ना करिएगा, क्योंकि ये मेरा सभी छात्रों को संदेश है, ठीक है, चाहे वो मेरे विचारों से सहमति रखते हों या ना रखते हों, लेकिन एक टीचर होने के नाते मैं ये कह रहा हूँ। ओके स्टूडेंट्स, आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए हमारे नोट्स, टेस्ट सीरीज़ उपलब्ध हैं, आप इनको ज़रूर लीजिए और हम इनको आपके साथ शेयर भी करते रहते हैं ताकि आप देखें। और ये जो आपका एक पार्ट है, जैसे कि 2019 की बात करें तो उसमें आपको वर्ल्ड हिस्ट्री और साथ ही साथ इस तरह के जो आपको सामाजिक, स्वास्थ्य, शिक्षा से जुड़े हुए मुद्दे हैं, इनको भी पढ़ना होता है। तो ये सारे जो नोट्स हैं हूबहू अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको मिल जाएंगे, और ना केवल 2019 के लिए बल्कि 2021 के लिए टू द पॉइंट, और साथ ही साथ आपको 2022 के लिए नोट्स उपलब्ध हैं। इसके अलावा आप MPPSC assistant registrar, इसी के साथ आप MPPSC सेट एग्ज़ाम, सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए हमारे नंबर 9685570712 पर आप क्या करिए, व्हाट्सएप करिए, हमसे बात करिए, तैयारी करते रहिए, क्योंकि याद रखिए कि देर सवेर जब भी चीज़ें सही होंगी उसकी मेरिट में, उस पर्टिकुलर एग्ज़ाम की मेरिट में आपका नाम तभी होगा जब आप पढ़ते रहेंगे। और मैं आपके लिए बहुत कुछ कोशिश करता हूँ कि वीडियोस लाऊं, मोटिवेट करता रहूँ, तो छोटे छोटे वीडियोस होते हैं, देख लिया करिए और हर जगह हमारे साथ जुड़ जाइए, ठीक है। तो काफ़ी मुझे लगता है कि हम आप मिलकर अच्छा कर सकते हैं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में, धन्यवाद।